चाहे तुम Coaching से भी प्रिपरेशन करो तब भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। आपको एक टारगेट फिक्स करके उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना है। एक न्यू ईमेल आईडी से अभी Youtube लॉगिन करना है। तो चैनल कौन से फॉलो कर सकते हो, टीचर्स कौन से फॉलो कर सकते हो, यानी कि एक सब्जेक्ट के लिए एक ही टीचर को फॉलो करना है, टीचर को बदलना नहीं है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो जरूरी है आपका माइंडसेट बना हुआ रहना चाहिए, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। जो भी डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ है वो आपको सब कुछ छोड़ना है। क्या बिना Coaching के या फिर Youtube से प्रिपरेशन करके नेक्स्ट 6 Months में NEET 2025 क्रैक कर सकते हैं? तो इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ कि कैसे करना है, क्या करना है, कौन सा रिसोर्स फॉलो करना है, क्या क्या चीज़ों का ध्यान में रखना है, सब कुछ बताऊंगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ पॉसिबल है कि नहीं। देखो, अगर आप पूरा डेडिकेशन से प्रिपरेशन करते हो और प्रॉपर माइंडसेट बना लेते हो कि मुझे बिना Coaching के ही सिर्फ Youtube से प्रिपरेशन करके नेक्स्ट 6 Months में नीट क्रैक करना है, तो ये पॉसिबल हो सकता है। और ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब तुम सब कुछ छोड़ देते हो, यानी कि बस आप फोकस रखते हो नीट के ऊपर, तभी पॉसिबल हो पाएगा। अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है। चाहे तुम Coaching से भी प्रिपरेशन करो तब भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। इसके लिए आपको माइंडसेट एंड डेडिकेटेड होकर प्रिपरेशन करना जरूरी है। आपके पास टोटल है 6 Months, जिसके लिए आपको पूरा टारगेट सेट कर लेना है कि मुझे नीट क्रैक करना है, इतने मार्क्स लाना है, 660 प्लस या फिर 650 प्लस। आपको एक टारगेट फिक्स करके उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना है, अपना रीजन डिसाइड कर लेना है कि मुझे इस वजह से डॉक्टर बनना ही बनना है, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा। पॉसिबल है, लेकिन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका माइंडसेट कैसा है, डेडिकेटेड हो कि नहीं हो। ठीक है, अब अगर आपने डिसाइड कर लिया कि हाँ करना है, तो चलो बात करता हूँ कि कैसे प्रिपरेशन करना है। कुछ चीज़ों का ध्यान में रखना है, तभी आप Youtube से पढ़ सकते हो अच्छे से बिना Coaching के। तो सबसे पहली चीज़ आपको Youtube एंड एआई का हेल्प लेना है। Youtube से आपको क्या करना है, Youtube में आपको डिस्ट्रैक्शन बहुत सारे मिलेंगे, यानी कि जब भी लेक्चर देखने लगोगे तभी आपको रिकमेंडेशन कुछ ना कुछ वीडियोस का मिलता रहेगा, बट उन वीडियोस से आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। आपको क्या करना है, एक न्यू ईमेल आईडी से अभी Youtube लॉगिन करना है, उसके थ्रू आपको उन्हीं सब चैनल को सब्सक्राइब करना है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यानी कि आप नीट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो नीट से रिलेटेड कुछ ही चैनल को सब्सक्राइब करना है और उन्हीं से रिलेटेड वीडियोस देखना है। यहाँ पे आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बना के उसी को फॉलो करना है और जब भी लेक्चर देखोगे वो आपको जो है फुल स्क्रीन करके देखना है, या फिर Youtube में बहुत ज़्यादा ऐड आता है तो वीडियो को डाउनलोड करके भी देख सकते हो, या फिर कोई और ब्राउजर का भी यूज़ कर सकते हो जिसके थ्रू लेक्चर देखोगे आपका कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा। और जो लेक्चर आपको देखना है उसका पूरा प्लेलिस्ट बना लेना है, यानी कि Biology के लिए आप अलग से प्लेलिस्ट बना लिए कि ये सब वीडियोस मुझे देखना है, उसी तरह से आपको प्लेलिस्ट बना के आपको जो है पढ़ना है। और एआई का तब हेल्प लेना है जैसे कि आपको कुछ डाउट हुआ, टीचर तो है नहीं यहाँ पे कि पूछ सकते हो, यहाँ पे आपको सिंपल करना क्या है, वही डाउट आप एआई से पूछोगे वो आपको प्रॉपरली एक्सप्लेन करके देगा, यानी कि चैट जीपीटी वगैरह का आपको हेल्प लेना है। नेक्स्ट, अगर मैं Resources की बात करूँ, चैनल कौन से फॉलो कर सकते हो, टीचर्स कौन से फॉलो कर सकते हो। देखो फर्स्ट आप आरंभ बैच से पढ़ सकते हो, लास्ट ईयर वाले, यानी कि NEET 2024 के लिए जो पढ़ाया था वहीं से आप पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ से आप प्रॉपर कॉन्सेप्ट बिल्डिंग अच्छे से कर सकते हो, जो कि फिजिक्स वाला का यकीन चैनल पे मिल जाएगा, या फिर नीट अड्डा 24/7 के भी बहुत सारे लेक्चर्स जो है फ्री है तो वहाँ से भी पढ़ सकते हो, या फिर संकल्प नीट वेदांतु से भी पढ़ सकते हो, या फिर अनअकैडमी नीट का भी बहुत सारे लेक्चर्स यानी कि मैक्सिमम लेक्चर्स वहाँ से भी फ्री है, तो वहाँ से भी पढ़ सकते हो। यहाँ पे आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिल सकता है, यहाँ पे भी आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिल सकता है, तो इन दोनों से आप पढ़ सकते हो। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले मैं बात करना चाहूँगा फ्री टेस्ट के बारे में, जो कि मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसको कैसे ज्वाइन करना है आगे बताता हूँ। उससे पहले देखो, टेस्ट अटेम्प्ट करना इसलिए जरूरी है क्योंकि तभी आप अपना लेवल जान पाओगे, फिर अपने मिस्टेक्स पे काम करोगे, फिर डे बाय डे इंप्रूव करोगे, फिर नीट के लिए प्रॉपरली प्रिपेयर हो पाओगे। अब जिस Test Series की मैं बात कर रहा हूँ वो है टेक्स्ट बुक पास प्रो, जिसमें आपको जो टोटल 139 प्लस टेस्ट मिल जाएगा, जिसमें से आपको जो 90 प्लस चैप्टर वाइज टेस्ट मिलने वाला है, 44 प्लस पीवाईपीज मिलने वाला है और 20 प्लस जो है फुल लेंथ टेस्ट मिलने वाला है। और हर एक टेस्ट का आपको जो डिटेल एनालिसिस किया मिल जाएगा और हर एक क्वेश्चन का आपको जो डिटेल सॉल्यूशन मिलेगा। और हर एक टेस्ट को जितनी बार चाहो उतनी बार अटेम्प्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें जितने भी क्वेश्चन मिलने वाला है पूरा नीट के लेवल के मिलने वाला है। और इस Test Series को अगर आप चाहो तो अभी आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हो एक महीने के लिए, अगर आप मेरा कूपन कोड RYANGIFT यूज़ करते हो। एक महीने के बाद एक रुपये से भी कम में पर डे के हिसाब से इस टेस्ट को एक्सेस कर सकते हो, जो कि one of the cheapest and best test series होने वाला है। तो अगर आप नीट के लिए सीरियस हो, फ्री रिसोर्स ढूंढ रहे हो, तो इस Test Series को जरूर ज्वाइन करना। लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, कूपन कोड भी वहीं पे मिल जाएगा। तो इस Test Series को जाके जरूर चेकआउट करना। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और बायोलॉजी के लिए ना विपिन सर से पढ़ सकते हो, पुराने क्लासेस आप ओजोन क्लासेस से देख सकते हो, या फिर आप जो कंपटीशन वाला के चैनल पे भी देख सकते हो one shot lectures Vipin sir के, या फिर गरिमा गोयल मैम से भी पढ़ सकते हो, जो कि अभी रिसेंट क्लासेस करा रहा है, अभी स्टार्ट किया, दिसंबर तक सिलेबस कंप्लीट कर देगा बायोलॉजी का, तो वहाँ से भी पढ़ सकते हो, या फिर तरुण सर के भी लेक्चर्स अगर फ्री है तो वहाँ से भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। इन तीनों में से किसी को एक को फॉलो कर सकते हो। उसी के साथ ऑप्शनल बता दूं, यहाँ पे पुराने लेक्चर्स मिलेंगे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए, इन सबको फॉलो कर सकते हो, यानी कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए इन टीचर्स को फॉलो कर सकते हो, या फिर विशाल सर से भी पढ़ सकते हो। अनअकैडमी नीट टॉपर चैनल में आपको मिल जाएगा, ये तो आपको फिजिक्स वाला चैनल या फिर कंपटीशन वाला चैनल पर तो मिल ही जाएगा। उसी के साथ फिजिक्स के कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए आप अलग सर के पुराने लेक्चर्स देख सकते हो, या फिर जो है एमआर सर के पुराने लेक्चर्स देख सकते हो, वहां से आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाएगा। ध्यान रहे, जहां से भी अगर आप पुराने लेक्चर्स देखोगे तो आपको अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है, यानी कि जो सिलेबस में नहीं है उन सबको स्किप करना है, जो सिलेबस में है नीट 2025 के उसी के अकॉर्डिंग आपको लेक्चर्स देखना है। और ध्यान रहे, जितने भी यहाँ पे मैंने रिसोर्स बताया आपको सिर्फ एक ही को फॉलो करना है, यानी कि एक सब्जेक्ट के लिए एक ही टीचर को फॉलो करना है, टीचर को बदलना नहीं है। अगर समझ नहीं आता है तब बदल सकते हो, बट आपको टीचर बदलना नहीं है, एक ही से फॉलो करना है। उसी के साथ टेस्ट की अगर मैं बात करूँ, जो कि मैंने पहले बता दिया, उसको फॉलो कर सकते हो। नेक्स्ट आपको एनसीईआरटी हाईलाइटेड बुक कहीं से जुगाड़ कर लेना है। यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग नहीं पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे टाइम बचा के हाईलाइटेड बुक को पढ़ोगे तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन ही पढ़ोगे और उससे आपका टाइम बचेगा। हाईलाइटेड बुक आप जो है किसी सीनियर से भी ले सकते हो या फिर telegram चैनल वगैरह से भी डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। नोट्स की अगर मैं बात करूँ, अगर आपके पास है तो बेटर है, अगर नहीं है तो आपको जुगाड़ करना होगा, किसी से मांग के ले सकते हो या फिर नोट्स बाय भी कर सकते हो और उन नोट्स को अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई करके उनको पढ़ सकते हो, जिससे आपका टाइम बच जाएगा, नोट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे नीट एग्जाम के लिए कम टाइम है। ठीक है, नेक्स्ट आपको जो कोई क्वेश्चन बैंक बाय कर लेना और पीवाई को लास्ट ट्वेंटी ईयर्स का एटलीस्ट बाय करना है, उसको सॉल्व करना जरूरी है, तो आप अमेजन वगैरह से बाय कर सकते हो या फिर कोई ऐप का भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, जिससे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में काफ़ी ईजी भी हो जाएगा, कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। नेक्स्ट चीज़ आपको एडवाइस देना चाहूँगा जो कि आपको अभी फिक्स करना जरूरी है। सबसे पहले तो आपको एक स्टडी के लिए, रेगुलर क्लासेस के लिए एक प्रॉपर प्लेस फिक्स कर लेना है, यानी कि रेगुलर उठोगे उसी जगह से आप प्रिपरेशन करोगे, वही जगह से स्टडी करोगे, आपको जगह बदलना नहीं है, रेगुलर क्लासेस के लिए ज़रूरी है।
उसी के साथ जो जगह फिक्स करोगे वहाँ पे कोई भी डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ नहीं होना चाहिए। अगर डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ हुई तो आपका टाइम वेस्ट होगा। नेक्स्ट आपको जो अपना स्लीप टाइम और वेकअप टाइम फिक्स कर लेना जरूरी है, खाने पीने का टाइम भी फिक्स करना है और लेक्चर जब भी देखोगे वो टाइम भी आपका फिक्स्ड होना चाहिए, यानी कि रेगुलर एक टाइम पे ही आपको लेक्चर देखना है, आपको जो टाइम चेंज नहीं करना है। नेक्स्ट सब्जेक्ट वाइज अप्रोच की बात करूँ तो बायोलॉजी को नेक्स्ट थ्री मंथ्स में किसी भी हाल में कंप्लीट करना ही करना है और बायोलॉजी में आपको सारे चैप्टर्स करना है ताकि आप थ्री फिफ्टी प्लस मार्क्स ला सको और अच्छे से कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे फोकस करना है, ये चीज़ का ध्यान में रखना है। केमिस्ट्री को आपको जो है नेक्स्ट फोर मंथ्स में कंप्लीट करना है, फुल चैप्टर्स इसमें भी करना है और वन सेवेंटी प्लस मार्क्स ला सको, इस बात का ध्यान रखना है। फिजिक्स जो है आपको एंड तक करना है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको जो है इसमें सारे चैप्टर्स नहीं करना है, ट्वेंटी फोर चैप्टर्स करोगे चल जाएगा। चैप्टर्स कौन से करना है एक डिटेल वीडियो लेकर आ जाऊंगा, इससे आपको जो वन फोर्टी प्लस मार्क्स लाना है, इतना लाना कोई डिफिकल्ट नहीं है, आराम से कर सकते हो। पूरा करने जाओगे तो फिजिक्स में ही आपका टाइम चला जाएगा। यहाँ पे आपको maximum focus bio and chemistry पे रखना है। और साथ ही साथ बता दूँ ये आपको कैसे करना है, क्या करना है, इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ सब्जेक्ट वाइज, उसको देख लो कि बायोलॉजी को कैसे करना है, उसके बाद कैसे रिवीजन स्टार्ट कर सकते हो, वो सब के लिए मैंने वीडियो बना रखा है, जाके देख सकते हो। उसी के साथ एक बात का ध्यान रखना है कि रेगुलर रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि आज जो पढ़े कल जो पढ़े उन सबको टाइम टू टाइम आपको रिवाइज करते रहना है। रिवीजन के लिए आप जो शॉर्ट नोट्स के थ्रू रिवाइज कर सकते हो, रेगुलर बेसिस पे क्वेश्चन प्रैक्टिस के थ्रू भी रिवाइज कर सकते हो और वीकली बेसिस पे आप जो है डिटेल नोट्स के थ्रू रिवाइज करोगे। रिवीजन नहीं करोगे सब कुछ भूलते जाओगे। नेक्स्ट चीज अगर मैं बात करूँ स्टडी की, तो स्टडी यहाँ पे आपको कैसे करना है। देखो सबसे पहली बात, जब भी लेक्चर देखोगे नोट्स भी साथ ही साथ रख लेना, ताकि आप लेक्चर देखने के दौरान नोट्स को भी थोड़ा बहुत पढ़ते जाओ और अगर थोड़ा बहुत मॉडिफाई करने की जरूरत हो, एक पॉइंट को इंपॉर्टेंट लिखना हो तो नोट्स में आप लिख सको। तो ये चीज़ जरूरी है। लेक्चर जब भी देखोगे आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। डिटेल वैसे अच्छे से लेक्चर देखना है और धीरे धीरे स्पीड बढ़ा के देखने की कोशिश करना है अगर समझ पाओ तो। कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर कर लेना यहाँ पे। उसी के साथ अगर आप बायोलॉजी के लिए पढ़ रहे हो या फिर केमिस्ट्री के लिए, आपको जो लेक्चर देखने के बाद एनसीईआरटी पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। एनसीईआरटी आप लाइन बाय लाइन अच्छे से पढ़ लेना हाईलाइटेड बुक के अकॉर्डिंग। और उसी के साथ अगर आप फिजिक्स या फिर फिजिकल केमिस्ट्री के लिए पढ़ रहे हो तो आपको जो लेक्चर के बाद सॉल्व एग्जाम्पल्स देखना है, समझना जरूरी है। देन आपको जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, जितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो ठीक है, जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन से समझना है कि किस तरह से सॉल्व हुआ और फिर उसी टाइप के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने की कोशिश करना है। फिर भी क्लियर नहीं होता है तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को जो है आपको दोबारा से रिवाइज करना है, अच्छे से समझना है, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद आपको पीवाई क्यूज करना है, पीवाई क्यूज में भी आपको सेम चीज अप्लाई करना है और रिवीजन आपको तो करना ही करना है। रेगुलर रिवीजन तो आप शॉर्ट नोट्स के थ्रू करोगे ही, जो कि सोने से पहले करना है, और अर्ली मॉर्निंग भी आपको रिवीजन करना है, यानी कि मेन स्टडी स्टार्ट करने से पहले सुबह उठ के जो है आपको जो है एक घंटा पूरा देना है तीनों सब्जेक्ट से रिलेटेड, ताकि कल जो पढ़े थे उससे पहले जो पढ़े थे उसको रिवाइज कर पाओ। एक प्रॉपर शेड्यूल वाला वीडियो कल तक अपलोड हो जाएगा, उसको देख लेना। नेक्स्ट टेस्ट आपको जो है part test and full test दोनों ही अटेम्प्ट करना है, टाइम टू टाइम अटेम्प्ट करना है। टेस्ट का रिसोर्स मैंने पहले ही आपको बता दिया, उसको फॉलो कर सकते हो। और उसी के साथ संडे को जो है आपको क्या करना है, संडे को जो है आपको प्रॉपर रिवीजन करना है, पिछले छह दिन में जो भी पढ़े उसको आप डिटेल नोट्स के थ्रू रिवाइज कर सकते हो या फिर शॉर्ट रिवीजन वाले वीडियोस को देख सकते हो, जिसमें आपको चार से पाँच घंटा लग सकता है पूरे वीक का रिवीजन करने में। फिर आप जो उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस या फिर टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। ये करने के बाद आपको एनालिसिस करना जरूरी है, जितने क्वेश्चन सॉल्व कर पाए ठीक है, जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाए उस क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को दोबारा से रिवाइज करना जरूरी है। फिर उसके बाद जो एक्स्ट्रा करके स्टडी करने के लिए चार से पाँच घंटा तो निकालना होगा। पर ध्यान रहे, टारगेट सेट करके स्टडी करना जरूरी है। रेगुलर वीकली आपको टारगेट सेट करते रहना होगा। टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर जरूरी है। थर्टीन प्लस आवर्स आपको रेगुलर स्टडी करना जरूरी है, तभी आपका जो है नीट क्रैक हो पाएगा। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो जरूरी है, जो कि मैंने पहले ही बताया, आपका माइंडसेट बना हुआ रहना चाहिए, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। जो भी डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ है वो आपको सब कुछ छोड़ना है। तो जो भी मैंने वीडियोस के बारे में बात किया उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उनको जाके ज़रूर देखना, तभी जो आप प्रॉपरली अच्छे से कर पाओगे। और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को जाके चेकआउट कर सकते हो। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.